Hi everyone, this is Anam. Welcome to PhD Jobs and Admission. So आज के इस वीडियो से हम Allahabad university के लिए आपके जो PhD entrance examination है जिसमें आपका पेपर वन Research Methodology होता है। सो Research Methodology पर आप बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस, बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न जो है आज के इस वीडियो में देखने वाले हैं। तो उसके लिए मैं आपको बता दूं, Allahabad university ने काफी बार नोटिफिकेशन निकाला है कि उनके यूनिवर्सिटी के एप्लीकेशन फॉर्म जल्द ही रिलीज होने वाले हैं, तो जल्दी आपके एप्लीकेशन फॉर्म रिलीज हो जाएंगे। लेकिन उससे पहले बहुत से स्टूडेंट्स का हमें कमेंट आ रहा था कि मैम Allahabad university के लिए वीडियो लेकर आई है, हमको प्रिपरेशन स्टार्ट करनी है। तो आपकी प्रिपरेशंस के लिए हमने University of Allahabad पर PhD entrance examination के लिए हमने Research Methodology का आपके लिए कंप्लीट कोर्स और डेली सेशंस लेकर आए हैं आपके लिए। तो याद रखिएगा स्टूडेंट्स, कोर्स हमारा परचेस करने के लिए स्क्रीन पर जो नंबर आपके साथ शो हो रहा है इस पर WhatsApp के थ्रू हमें आपको हमें कांटेक्ट करना है और आपके जो भी डाउट्स है, आपके जो भी क्वेरीज है, आप मुझे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। सो दैट्स इट। तो चलिए ज्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, आज के इस सेशन को हम स्टार्ट करते हैं। So let's begin with today's lecture. तो MCQ स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक बार बता दूं कि पेपर वन जो कि आपका Research Methodology पर बेस्ड होता है और हर एक फैकल्टीज वाले कैंडिडेट्स के लिए अलग अलग सिलेबस फॉलो करना है आपको, ठीक है। तो उसके लिए हम आपको कंप्लीट कोर्स प्रोवाइड करते हैं जिसमें हम आपको video lectures, notes, mock test और MCQs PDF provide करते हैं जिसमें आपके जामिया मिलिया इस्लामिया के प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी इन्वॉल्व है, ठीक है। तो वीडियो लेक्चर्स जो है आपको प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस के सेशंस हम आपको प्रोवाइड करते हैं। वीडियो लेक्चर्स में हमारे थियोरी, MCQs दोनों वीडियो लेक्चर्स हम आपको प्रोवाइड करते हैं। फिर नोट्स भी हम आपको प्रोवाइड करते हैं, काफ़ी सिंपलेस्ट लैंग्वेज में नोट्स है। अगर आप वही इंटरनेट से अगर देखते हो तो काफ़ी डिफिकल्ट लैंग्वेज यूज़ करी जाती है और आपको पता नहीं होता कि प्रॉपरली किस सीक्वेंस में आपको, किस टॉपिक वाइज में आपको स्टडी करना है। तो सारी चीज़ें हम हमारे कोर्स में यहाँ पर आपको बता रखी है with a minimum price and hundred percent passing guarantee, यानी हमारे ही कोर्स से आपको क्वेश्चंस पूछे जाएंगे, ये हम आपको गारंटी के साथ कहते हैं। तो याद रखिएगा बहुत कम डेज है, तो इन कम डेज में हमारे कोर्स के थ्रू आपको हम अच्छे से अच्छा गाइड करते हैं, अच्छे से अच्छे आपको आ, सारे गाइड करने की या फिर सारे इंस्ट्रक्शंस हम आपको प्रोवाइड करते हैं हमारे कोर्स में। तो जल्द से जल्द आपको स्क्रीन पर दिए गए नंबर पर WhatsApp के थ्रू आपको हमें कॉन्टैक्ट करना है या फिर आप हमारा ऐप भी डाउनलोड कर सकते हैं which is global online app. तो चलिए ज़्यादा टाइम वेस्ट नहीं करते हैं, आज के इस सेशन को हम स्टार्ट करते हैं। So let's begin with the MCQs. What kind of questions are designed to permit a free response from the subject but do not provide or suggest any structure for the respondent's reply?
किस प्रकार के प्रश्न विषय से मुक्त प्रतिक्रिया की अनुमति देने के लिए डिजाइन किए गए हैं, लेकिन उत्तरदाताओं के उत्तर के लिए कोई संरचना प्रदान या सुझाव नहीं देते हैं। सो, इस प्रश्न में हमें ये पता लगाना है और इस क्वेश्चन में हमें ये फाइंड आउट करना है ऐसे टाइप के क्वेश्चंस यानी ऐसे प्रकार के प्रश्न जिसमें जो रिस्पोंडेंट है वो फ्रीली रिस्पॉन्स कर सकते हैं और जो क्वेश्चंस होते हैं, जो प्रश्न होंगे आपके, वो स्ट्रक्चर नहीं होंगे, यानी इसमें आपके जो क्वेश्चंस होंगे, जो रिस्पोंडेंट क्वेश्चंस का आंसर करते हैं, वो जो प्रश्न होते हैं, जो उनके उत्तर होंगे, उस प्रश्न के जो उत्तर होंगे वो संरचना या सुझाव नहीं देते हैं। तो याद रखिएगा, ऐसे टाइप के क्वेश्चंस को हम कहते हैं ओपन एंडेड क्वेश्चंस यानी विस्तृत जवाब वाले प्रश्न। अब इस क्वेश्चन को हम और डिटेल में पढ़ते हैं और डिटेल में देखते हैं कि ये क्वेश्चन हमें क्या बता रहा है। जैसे मान लीजिए एक शोधकर्ता है जो रिसर्चर है, जिसे हम रिसर्चर कहते हैं, रिसर्चर को लोगों से कुछ रिस्पॉन्स कलेक्ट करना है, यानी जो रिसर्चर है, जो शोध करता है, उनको अपनी जनसंख्या में से कुछ लोगों का रिस्पॉन्स लेना है। सो, यहाँ पर रिसर्चर को कुछ रिस्पॉन्स लेना है। यहाँ पर लोग जो है ये सब्जेक्टिव फॉर्म में रिस्पॉन्स कर रहे हैं, मतलब जैसे फॉर एग्जांपल आप आपके एग्जाम में मान लीजिए कोई पेपर लिख रहे हो, उसमें आपको सब्जेक्टिव फॉर्म में लिखना है, यानी लॉन्ग आंसर टाइप क्वेश्चन जो होते हैं जिसमें आप सब्जेक्टिव फॉर्म में आंसर लिखते हैं, जिसमें आपको MCQs नहीं पूछा जाता है, बल्कि आप आपके ओपिनियन आगे रख सकते हो उस क्वेश्चन के आंसर में, यानी उस प्रश्न के उत्तर में। अब बता रहे हैं यहाँ पर हमें जो रिस्पोंडेंट है सब्जेक्टिव फॉर्म में आंसर करेगा, यानी लॉन्ग आंसर करेगा उस प्रश्न का, और यहाँ पर कोई स्ट्रक्चर नहीं होता है क्वेश्चन का, यानी क्वेश्चन का कोई स्ट्रक्चर नहीं होगा, यानी कि आपको कोई पर्टिकुलर एक ही आंसर राइट होगा ऐसा नहीं कह सकते हम। यानी जैसे MCQs टाइप, जैसे मान लीजिए जो अब मैं आपको ये क्वेश्चन बता रही हूँ, इसमें ये हमारा MCQs टाइप क्वेश्चन है जिसमें सिर्फ और सिर्फ आपको एक ही आंसर मार्क करना होता है जो कि आपके करेक्ट आंसर होगा, उसे हम कहते हैं स्ट्रक्चर क्वेश्चन। और जो अनस्ट्रक्चर क्वेश्चन होते हैं जिसमें आप आपके ओपिनियन आगे रख सकते हैं, आपके चॉइस आगे रख सकते हैं, आपके वर्ड ऑफ चॉइस आगे रख सकते हैं, आपको जो लगता है, आपकी जो इच्छा है आप वो आगे बता सकते हो। सो, वो कौन से टाइप के क्वेश्चंस होते हैं, वो होते हैं आपके open ended questions. So open ended questions वो टाइप के क्वेश्चंस होते हैं जिनमें आप आपके जो रिप्लाई होते हैं, जो रिस्पोंडेंट का रिस्पॉन्स होता है, फ्रीली रिप्लाई कर सकते हैं। जैसे मान लीजिए किसी फिल्म का आपको रिव्यू देना है, अब कोई रिसर्चर है, कोई फिल्म का रिव्यू ले रहा है, तो यहाँ पर अगर फिल्म का रिव्यू कुछ इस तरीके से है कि मान लीजिए यहाँ पर क्वेश्चन आपको ऐसा पूछा जा रहा है कि उस फिल्म में आपको उस फिल्म की क्वालिटी कैसे लगी, एक्ट्रेस की एक्टिंग कैसे थी, तो आप यस नो फॉर्म में तो आंसर नहीं दे सकते, आप उसको डिस्क्राइब करोगे, आप उसको बताओगे कि इस एक्टर की एक्टिंग अच्छी थी, ये क्वालिटी और अच्छी हो सकती थी पिक्चर की, और एक्शन सीन्स ऐसे थे, ऐसे होने चाहिए थे। तो यहाँ पर आप पर आप आपकी ओपिनियन को आगे रखते हो, तो उसे हम कहते हैं ओपन एंडेड क्वेश्चन। तो इस प्रश्न का आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन ए। उसी तरीके से option B close ended questions. Close ended questions क्या होते हैं, याद रखिएगा, क्लोज एंडेड क्वेश्चंस आपके स्ट्रक्चर्ड क्वेश्चंस होते हैं।
जिसमें आपको चार ऑप्शन दिए गए थे, उसमें से आपको एक ही ऑप्शन को राइट करना होता है, एक ही ऑप्शन को चुनना होता है जो कि सही है। उसी तरीके से फिक्स्ड ऑल्टरनेटिव क्वेश्चंस, तो फिक्स्ड ऑल्टरनेटिव क्वेश्चंस भी क्या होता है, एक ही आंसर उसमें राइट होता है और एक रॉन्ग हो जाएगा। सो एक ही आंसर जब राइट होता है, फिक्स्ड है, फिक्स्ड ऑल्टरनेटिव क्वेश्चंस यानी ये यहाँ पर स्ट्रक्चर क्वेश्चन है, लेकिन हमें नॉट स्ट्रक्चर पूछ रहा है क्वेश्चन में। सो यहाँ पर आपको ऑप्शन बी और सी दोनों भी इस प्रश्न का गलत उत्तर हो जाएगा। उसी तरीके से option D multiple choice question, जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में ही एग्जाम्पल दिया था, तो मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन भी आपके ये स्ट्रक्चर क्वेश्चंस होते हैं, इसलिए इस प्रश्न का उत्तर ये भी गलत हो जाएगा। और इस प्रश्न का आपका सही उत्तर हो जाएगा विकल्प ए ओपन एंडेड क्वेश्चन, विस्तृत जवाब वाले प्रश्न। अगला प्रश्न, the term ICT was coined by, ICT शब्द किसके द्वारा गढ़ा गया था? इस प्रश्न में हमें पता लगाना है आईसीटी इस शब्द को, इस टर्म को किस साइंटिस्ट ने गढ़ा था, यानी आईसीटी इस टर्म को किस साइंटिस्ट ने लॉन्च किया था ये टर्म। तो याद रखिएगा आईसीटी इस टर्म को जिम डॉमसिक इस साइंटिस्ट ने ये टर्म को लॉन्च किया था और कॉइन किया था इन द ईयर 1981। 1981 में जिम डॉमसिक ने इस टर्म को कॉइन किया था। और याद रखना है आपको आईसीटी का फुल फॉर्म होता है इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी। सो आपको इसका फुल फॉर्म याद रखना है, बहुत बार एग्जाम में पूछा भी जाता है आईसीटी का फुल फॉर्म क्या होता है। आईसीटी का फुल फॉर्म होता है इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी। अब आईसीटी इस टर्म को क्यों लॉन्च करा गया, इसके यूज क्या है, आईसीटी होता क्या है। सो आईसीटी जैसे इंफॉर्मेशन, इंफॉर्मेशन यानी हर हर टाइप की आपको इंफॉर्मेशन मिल जाती है थ्रू इंटरनेट और सेल फोन्स पर, कंप्यूटर्स पर, आपके लैपटॉप्स पर। उसी तरीके से कम्युनिकेशन, कम्युनिकेशन यानी जिससे हम एक दूसरे से बात कर सकते हैं, कम्युनिकेट कर सकते हैं इजीली। सो आईसीटी एक ऐसा टूल है जिसके वजह से हम रियल वर्ल्ड प्रॉब्लम को सॉल्व कर पाए हैं, इसके वजह से कम्युनिकेशन फास्टर हो गया है। जैसे for example real world problem क्या हो सकती है, जैसे कोविड, कोविड हमारे लिए एक रियल वर्ल्ड प्रॉब्लम थी क्योंकि वो ऑल ओवर वर्ल्ड में वो डिसीज आई थी, जिसकी वजह से जो साइंटिस्ट थे उन्होंने इजीली कम्युनिकेट किया दूसरे दूसरी कंट्रीज से और उसका हमने जो सोल्यूशन है वो फास्ट वे से फाइंड आउट कर लिया थ्रू आईसीटी। आईसीटी की हेल्प से ही ये हो पाया। सो याद रखिएगा आईसीटी का एग्जाम में आपको यूजेस पूछा जाता है, आईसीटी किसने कॉइन किया था ये भी एग्जाम पूछा जाता है, सॉरी ये भी क्वेश्चन पूछा जाता है, जैसे आपको ये 2016 में पूछा गया।
देन उसके बाद आपको ये भी पूछा जाता है कि आईसीटी का यूज क्या है, आईसीटी का मतलब क्या होता है। जिससे आईसीटी आईसीटी क्या होता है, जो हम internet, wireless network, cell phone, computer, software, video conferencing और सोशल नेटवर्किंग, एजुकेशन और टेलीफोन और यू कैन से मार्केटिंग, इन सारे सब ये सारे जो फील्ड्स है, ये सारे जो सोर्सेज हैं, इन सारे सोर्सेज में आप आईसीटी का ही यूज कर कर चीजों को डेवलप करते हो। और जैसे कि हम मेडिकल फील्ड में भी आईसीटी का ज़्यादातर यूज़ करते हैं किसी डिसीज़ को डायग्नोस करने के लिए। तो ये ऐसे सारे क्वेश्चंस आपको एग्जाम में पूछे जाएंगे। आईसीटी का यूज़ क्या होता है, आईसीटी की डेफिनेशन क्या होती है, तो आपको याद रखना है आईसीटी की डेफिनेशन तो ये इंफॉर्मेशन एंड कम्युनिकेशन टेक्नोलॉजी है, तो फुल फॉर्म है। डेफिनेशन उसकी आपको अच्छी तरीके से एक बार रीड कर लेना है, जिसमें आपको सारे सोर्सेज के थ्रू आईसीटी हेल्प करता है। ये सारे यूजेस आपको एक बार ही पढ़ लेना है जो कि एग्जाम में पूछे जाते हैं। और याद रखिएगा term ICT was coined by Jim Domsic in the year 1981. So इस क्वेश्चन का, इस प्रश्न का आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी जिम डोमसिक। अगला प्रश्न, Hypothesis testing is not required in case of, किस मामले में परिकल्पना परीक्षण की आवश्यकता नहीं है? इस क्वेश्चन में पूछ रहा है कि दिए गए विकल्प में से, दिए गए टाइप ऑफ रिसर्च में से, दिए गए डिफरेंट डिफरेंट प्रकार के अनुसंधान में से कौन से एक ऐसी अनुसंधान है जिसमें आप आपकी जो परिकल्पना होती है उसका परीक्षण नहीं करते हो। मतलब दिए गए ऑप्शंस में से कौन से एक ऐसे रिसर्च है, कौन से ऐसे टाइप ऑफ रिसर्च है जिसमें आप हाइपोथेसिस को टेस्ट नहीं करते और हाइपोथेसिस टेस्टिंग उस केस में रिक्वायर्ड नहीं होती है। तो याद रखिए इस क्वेश्चन को आपको सॉल्व करने के लिए आपको पता होना चाहिए कि हाइपोथेसिस यानी आपकी परिकल्पना होती क्या है। तो हाइपोथेसिस क्या होता है, एक टेंटेटिव स्टेटमेंट होता है आपका। हाइपोथेसिस आपका एक टेंटेटिव स्टेटमेंट होता है। टेंटेटिव मतलब कुछ समय के लिए आप मान लेते हो कि ऐसा करने से हो सकता है ऐसा हो। सो ये होता है आपका टेंटेटिव स्टेटमेंट जिसमें आप आपके अनुमान लगाते हो, आप कुछ भविष्यवाणी करते हो, उसी को हम कहते हैं परिकल्पना। परिकल्पना का मतलब होता है आप आपके नॉलेज के बेसिस पर आप कोई चीजों पर, कुछ फिनोमेना पर भविष्यवाणी करो और उसी भविष्यवाणी को आप आपके जो शोध होती है, आप आपकी जो अनुसंधान होती है उसमें उसका परीक्षण करते हो, उसी को हम कहते हैं हाइपोथेसिस टेस्टिंग। अब हाइपोथेसिस टेस्टिंग कौन से रिसर्च में नहीं की जाती है, वो होती है आपकी डिस्क्रिप्टिव रिसर्च, जिसे हम कहते हैं वर्णनात्मक अनुसंधान। सो डिस्क्रिप्टिव रिसर्च यानी वर्णनात्मक अनुसंधान ये होती क्या है? सो याद रखिएगा डिस्क्रिप्टिव रिसर्च में हमारे पास जो फिनोमेना होता है ऑलरेडी एग्जिस्टिंग फिनोमेना होता है, ऑलरेडी हमारे पास एक फिनोमेना अवेलेबल होता है, उसके सारी इंफॉर्मेशन हमारे पास प्रेजेंट होती है।
उसी फेनोमेना को हम एनालाइज कर कर उसको as it is as it is describe करते हैं। बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है। डिस्क्रिप्टिव रिसर्च में हमारे पास फेनोमेना ऑलरेडी प्रेजेंट होता है, उस फेनोमेना को, उस फेनोमेना में जब जो भी इंफॉर्मेशन दी गई है उसी इंफॉर्मेशन को हमको एनालाइज करना होता है और हमें उसे एज इट इज डिस्क्राइब करना होता है। इसी को हम कहते हैं descriptive research. So descriptive research में हमें कुछ करना ही नहीं है, हमें बस जो दिया गया फेनोमेना उसको एनालाइज कर कर एज इट इज उसको लिखना है, एज इट इज उसको डिस्क्राइब करना है। तो यहाँ पर आपको हाइपोथेसिस को टेस्ट करने की कोई जरूरत ही नहीं होगी, क्योंकि यहाँ पर आप कोई टेस्टिंग ही नहीं करते, आप कोई चीजों को टेस्ट नहीं करते हो, आप कोई चीजों का कुछ नया फाइंड आउट नहीं करते हो, बल्कि जो दिया गया है उसी को डिस्क्राइब करने के लिए डिस्क्रिप्टिव रिसर्च का यूज करा जाता है। तो याद रखिए, डिस्क्रिप्टिव रिसर्च ऐसी रिसर्च होती है जिसमें आप आपके हाइपोथेसिस को टेस्ट नहीं करते हो, यानी वर्णनात्मक अनुसंधान एक ऐसी अनुसंधान होती है जिसमें आपकी जो परिकल्पना होती है उसका परीक्षण नहीं करते हो। सो इस प्रश्न का आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी। अब जो रिमेनिंग ऑप्शन है, जो बचे हुए विकल्प है, उन्हें भी हम एक एक बार देख लेते हैं। जैसे एक्सपेरिमेंटल रिसर्च। एक्सपेरिमेंटल रिसर्च क्या होती है, जिसमें आप आ, कोई दो वेरिएबल्स के बीच में कॉज एंड इफेक्ट रिलेशनशिप देखते हो, यानी कारण एंड प्रभाव देखते हो दो चरों के बीच में, जो कि होते हैं आपके independent variable and dependent variable. Independent variable कैसा अफेक्ट कर रहा है डिपेंडेंट वेरिएबल पर, ये आप देखते हो। और एक्सपेरिमेंटल रिसर्च में याद रखिए, आप इंडिपेंडेंट वेरिएबल को आप मैनिपुलेट करते हो, यानी हेर फेर कर सकते हो उसमें और कुछ चेंजेस कर सकते हो ये देखने के लिए कि वो डिपेंडेंट वेरिएबल पर उसका कैसा प्रभाव दिखा रहा है, यानी कैसे चेंजेस दिखा रहा है, उसका कैसे इफेक्ट दिखा रहा है इंडिपेंडेंट वेरिएबल डिपेंडेंट वेरिएबल पर। सो, यहाँ पर एक्सपेरिमेंटल रिसर्च में जो आपके पास इंडिपेंडेंट वेरिएबल होते हैं उसको आप रैंडमली असाइन कर सकते हो, आप कम ज्यादा कर सकते हो, या आपके पास है आप किसी भी तरीके से चूज कर सकते हो। आपका पर्टिकुलर यही नहीं रहता है कि आप मैं यही टर्म लूंगी, यही लोगों को लेकर टेस्ट करूंगी, ऐसा कुछ नहीं होता है। एक्सपेरिमेंटल रिसर्च में आप रैंडमली लोगों को असाइन करते हो और इंडिपेंडेंट वेरिएबल को मैनिपुलेट करते हो। सो एक्सपेरिमेंटल रिसर्च में आप इंडिपेंडेंट वेरिएबल का इफेक्ट देखते हो डिपेंडेंट वेरिएबल पर, यानी आप यहाँ पर हाइपोथेसिस जनरली आपकी हाइपोथेसिस को ही आप टेस्ट कर करते हो। अब यहाँ पर एक्सपेरिमेंटल रिसर्च में देखते हो कि जैसे मान लीजिए फॉर एग्जांपल आप ये देखोगे कि प्लांट, एक प्लांट है, उसकी ग्रोथ कैसी होगी अगर मैं उसको वाटर दूंगी तो, ओके, वाटर देने से प्लांट की ग्रोथ कैसी हो रही है। तो यहाँ पर आप गेस कर रहे हो, यहाँ पर आप आपके अनुमान लगा रहे हो, आप आपकी भविष्यवाणी कर रहे हो कि हो सकता है अगर मैं ज्यादा वाटर दूं तो हो सकता है इस प्लांट की ग्रोथ भी ज्यादा हो। तो ये होती है आपकी एक्सपेरिमेंटल रिसर्च। अब दूसरा ऑप्शन है आपका ex post facto. Ex post facto research क्या होती है, बहुत इंपॉर्टेंट है, बहुत से स्टूडेंट्स को पता ही नहीं होता कि एक्सपोस्ट फैक्टो रिसर्च को हम कॉजी एक्सपेरिमेंटल रिसर्च भी कहते हैं। ओके, एक्सपेरिमेंटल रिसर्च को हम quasi sorry ex post facto research को हम क्वाजी एक्सपेरिमेंटल रिसर्च कहते हैं, जिसमें हमारे जो वेरिएबल्स होते हैं, अगेन हम इंडिपेंडेंट वेरिएबल का ही अफेक्ट देखते हैं डिपेंडेंट वेरिएबल पर कैसा हो रहा है। लेकिन क्वाजी एक्सपेरिमेंटल रिसर्च और एक्सपोज फैक्टो रिसर्च में हम जो भी फेनोमेना हैपन हो जाता है उसके बाद उस पर स्टडी करते हैं। जैसे कोविड डिसीज, कोविड डिसीज हो गई, फिर रिसर्चर ने उसके बाद वो डिसीज होने के बाद उस फेनोमेना पर स्टडी की, यानी एक फैक्टर हैपन हो गया, कुछ हैपन हो गया, उसके बाद कुछ इंसिडेंट हैपन हो गया, उसके बाद उस पर रिसर्च की जा रही है, उसे हम कहते हैं एक्सपोज फैक्टर। और क्वाजी एक्सपेरिमेंटल रिसर्च जिसमें आप आपके इंडिपेंडेंट वेरिएबल को ना ही मैनिपुलेट करते हो ना ही रैंडमली असाइन करते हो, लेकिन इसमें भी आप आपके हाइपोथेसिस को टेस्ट करते हो। इसलिए यहाँ पर आपको ऑप्शन ए एंड सी यानी विकल्प ए एंड विकल्प सी इस प्रश्न का गलत उत्तर हो जाएगा और इस प्रश्न का आपका सही उत्तर हो जाएगा ऑप्शन बी डिस्क्रिप्टिव रिसर्च और वर्णनात्मक अनुसंधान। अगला प्रश्न, coefficient of correlation is independent of, सहसंबंध का गुणांक स्वतंत्र है। इस क्वेश्चन में पूछ रहा है कि कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन किस चीज पर डिपेंड नहीं करता है। इंडिपेंडेंट यानी किस चीज पर डिपेंड नहीं करता है, किसी पर डिपेंड नहीं करता है, वो कौन होता है, वो किस ऑप्शन में हमें दिया गया है कि कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन किस चीज पर डिपेंड नहीं करता है। सो याद रखिएगा कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन ये होता क्या है। सो कोरिलेशन रिसर्च में कोएफिशिएंट होता है जिसे हम कहते हैं कार्ल पियर्सन कोएफिशिएंट। तो याद रखिएगा इस साइंटिस्ट ने इस कोएफिशिएंट को दिया था जिसका नाम है कार्ल पियर्सन कोएफिशिएंट। एग्जाम में इस पर भी कई बार क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन ये किस साइंटिस्ट ने दिया था इस कोएफिशिएंट। तो याद रखिएगा इसका आंसर आ जाएगा आपका कार्ल पियर्सन कोएफिशिएंट। अब कार्ल पियर्सन कोएफिशिएंट होता क्या है कोरिलेशन रिसर्च में, तो याद रखिएगा कार्ल पियर्सन कोएफिशिएंट की वैल्यू आपकी माइनस वन से प्लस वन के बीच में लाई करती है। अगर आपके कार्ल पियर्सन कोएफिशिएंट की वैल्यू माइनस वन आ रही है दैट मीन्स आपके जो वेरिएबल्स है वेरिएबल्स के बीच में परफेक्ट नेगेटिव कोरिलेशन है। और अगर आपके जो कार्ल पियर्सन कोएफिशिएंट है उनकी वैल्यू प्लस वन है, सो याद रखिएगा उस केस में आपके जो वेरिएबल्स है आपके चर है, चरों के बीच में परफेक्ट पॉजिटिव कोरिलेशन होगा और जीरो का मतलब होता है कि कोई रिलेशन नहीं होता है। सो ये होते हैं आपके कार्ल पियर्सन कोएफिशिएंट जिसके वैल्यूज माइनस वन से प्लस वन के बीच में लाई करती है। अब याद रखिएगा का, कार्ल पियर्सन कोएफिशिएंट जिसे कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन कहते हैं। सो कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन का फॉर्मूला आपको पहले पता होना चाहिए, तभी हम इस क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे। सो ये होता है आपका कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन का फॉर्मूला। तो इस तरीके से आपका फॉर्मूला आता है, इसे हम कहते हैं सबमिशन। ये आपके ऑब्जर्वेशंस होंगे और ये आपके Y one sorry X I और वाई आई ये आपके ऑब्जर्वेशन होते हैं। सो एक्स ये आपका फर्स्ट वेरिएबल हो जाएगा क्योंकि दो वेरिएबल्स के बीच में हम कोरिलेशनल रिसर्च में संबंध देखते हैं उनके बीच में कैसा रिलेशन है। सो एक्स आई जो होता है आपका ये फर्स्ट वेरिएबल हो गया और X Y Y Y I ये आपका हो, हो जाएगा सेकेंड वेरिएबल। ऐसे दो वेरिएबल होते हैं कोरिलेशन रिसर्च में और उनके बीच में आप संबंध देखते हो। सो ये पता चल गया आपको एक्स आई और वाई आई क्या होता है। अब नेक्स्ट टर्म हमें दिया गया है, नेक्स्ट Letter X bar Y bar. Next variable हमें दिया गया X bar Y bar. So X bar और वाई बार क्या होता है, ये होता है आपके मीन। अब आपने कुछ मान लीजिए सैंपल से कुछ इंफॉर्मेशन निकाल लिया, उनकी हाइट निकाल लिया, हाइट का आप मीन देखोगे और बताओगे कि इस पर्टिकुलर जो पॉपुलेशन है उसमें ज्यादातर लोगों की हाइट क्या होती है, तो ये हो गया आपका मीन। सो बार जब भी आ गया मतलब ये मीन हो जाएगा आपका, और एक्स आई मतलब ये फर्स्ट वेरिएबल के ऑब्जर्वेशन यानी फर्स्ट वेरिएबल का आपने जो भी डेटा कलेक्ट करा वो होता है, और वाई आई मतलब सेकंड वेरिएबल का आपने जो भी डेटा कलेक्ट करेगा वो हो जाएगा आपका वाई आई। ये हो गया आपका। अब ये साइन क्या होती है, इसे हम कहते हैं सबमिशन, जिसका मतलब होता है एडिशन। सबमिशन का मतलब होता है एडिशन, ये हमें पता चल गया। अब यहाँ पर हमें कुछ ऑप्शन दिए गए हैं जैसे change in origin and change in scale. अगर हम चेंज करते हैं अपने ओरिजिन में और स्केल में कुछ चेंज करते हैं तो क्या कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन से इसका कोई लेना देना नहीं होता है, इससे कोई डिपेंड नहीं करता है इन चीजों पर। सो यस, याद रखिएगा कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन ना ही आपके चेंज ऑफ स्केल में और ना ही चेंज ऑफ ओरिजिन से डिपेंड करता है, इन दोनों से इंडिपेंडेंट होता है। सो यहाँ पर आपका ऑप्शन सी राइट हो जाएगा, क्योंकि अगर आप स्केल में भी कोई चेंज कर लो या फिर ओरिजिन में भी कुछ चेंज कर लो, आपका जो कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन है उसको कुछ उस पर अफेक्ट नहीं होता है, ये इन दोनों से इंडिपेंडेंट होता है। अब किस तरीके से, अब मान लीजिए जैसे फॉर एग्जाम्पल आपके पास कुछ इंफॉर्मेशन आपने कलेक्ट कर लिया। अब कुछ इंफॉर्मेशन कलेक्ट करने के बाद आपने उस इंफॉर्मेशन को प्लॉट कर दिया कुछ ग्राफ में। अब ग्राफ में प्लॉट करने के बाद आपने पहले वेरिएबल का मान लीजिए कुछ यहाँ पर आपके ओरिजिन के पास टेन वैल्यू आ रही है, ट्वेंटी वैल्यू आ रही है। अब मैंने क्या किया, मैंने जो ओरिजिन था इस टेन को मैंने थोड़ा मूव कर लिया, तो टेन यहाँ पर आ जाएगा मेरा, ट्वेंटी यहाँ पर आ जाएगा। अब यहाँ पर जो आप देख रहे हो, यहाँ पर हमारे जो फॉर्मूला है इसमें माइनस दिया गया है हमें। जब मैं यहाँ पर वैल्यूज पुट करूंगी और मैं माइनस करूंगी तो ये ऑलरेडी इसी जगह पर मेरी वैल्यू आ जाएगी। तो जैसे कि देख रहे हो आप, कुछ चेंजेस ही नहीं होगा, यानी आपके जो ओरिजिन है ओरिजिन से कुछ चेंज नहीं हो रहा है, जितना जितना गैप है उतना ही गैप रह रहा है आपका। That means coefficient of correlation जो होता है इसमें जो ओरिजिन वैल्यू होती है इसमें कोई चेंजेस नहीं होता है आपका। So correlation sorry coefficient of correlation independent होता है आपका ओरिजिन से। अब स्केल देखते हैं। अब स्केल मान लीजिए यहाँ पर आपकी टेन है, स्केल टेन है, मैंने इसको बढ़ा दिया उस स्केल को। जैसे हम कोई चीज कभी हमें आ, हमारे आई से नहीं दिखती तो हम माइक्रोस्कोप में देखते हैं, तो हम क्या करते हैं उसका स्केल बढ़ा देते हैं। सो स्केल्स में मैंने मान लीजिए यहाँ पर मैंने स्केल बढ़ा दिया, ये टेन को मैंने ले लिया टेन के ले लिया। अब मैं अगर यहाँ पर हर जगह टेन के और ट्वेंटी के डाल दूंगी, अब यहाँ पर टेन के मान लीजिए और यहाँ पर ट्वेंटी के, तो यहाँ पर अगर मैं इसको सॉल्व करूंगी तो यहाँ पर मेरा जो के है ये कांस्टेंट के है मान लीजिए, तो ये मैं इसको बाहर निकाल लूंगी, तो यहाँ पर के और के बाहर आ जाएगा, तो ये के और के कैंसिल हो जाएगा, जिसकी वजह से आपको फिर से सेम ही फॉर्मूला देखने मिलेगा। तो इसके लिए हम कहते हैं कोएफिशिएंट ऑफ कोरिलेशन जो होता है आपका स्केल और ओरिजिन अपन अगर आप चेंज करते हो तो इसका इस पर कोई अफेक्ट नहीं होता, इसलिए इस क्वेश्चन का आपका राइट ऑप्शन हो जाएगा option C, change of scale and origin only, केवल पैमाने और उत्पत्ति का परिवर्तन। अगला प्रश्न, यादृच्छिक प्रतिचयन में किस प्रकार का नमूना हो जिससे सैंपलिंग फ्रेम से प्रत्येक आइटम के चुने जाने की संभावना समान हो? What type of sample involves some form of random selection so that every member of the sampling frame has an equal non-zero chance of being included in the sample? इस प्रश्न में हमें ये पता लगाना है और ये फाइंड आउट करना है कि अगर आपके जो ऐसे कौन से प्रकार के नमूना है, ऐसा कौन से प्रकार का नमूना है, ऐसे कौन से टाइप का आपका सैंपल है जिसमें आपके जो जनसंख्या है, जनसंख्या में से हर एक मेंबर के, हर एक व्यक्ति के चुने जाने की संभावना समान हो। मतलब आपके कौन से टाइप के सैंपल ऐसे हो जिसमें आप रैंडमली पॉपुलेशन में से मेंबर्स को सिलेक्ट करते हो और जिसमें हर एक मेंबर्स के सिलेक्ट होने का चांस इक्वल हो और नॉन जीरो चांस हो। सो, उस टाइप ऑफ नमूने को कहते हैं, उस प्रकार के नमूने को कहते हैं संभावना नमूना, जिसे हम अंग्रेजी में कहते हैं प्रोबेबिलिटी सैंपल। सो याद रखिएगा यहाँ पर आपका जो विकल्प ए है ये सही हो जाएगा। इस प्रश्न का सही उत्तर हो जाएगा आपका विकल्प है जो कि है प्रोबेबिलिटी सैंपल। तो प्रोबेबिलिटी सैंपल क्या होता है, जिसमें आपका जो शोध करता है वो आपकी जो जनसंख्या होती है, मतलब आपकी जो पॉपुलेशन होती है, उसमें से हर एक मेंबर को, हर एक व्यक्ति को रैंडमली सिलेक्ट करते हैं। मतलब यहाँ पर हर एक मेंबर के सिलेक्ट होने के, हर एक मेंबर के चुने जाने की संभावना समान होती है। यहाँ पर आपके जो शोध करता है वो आपका, वो उनका अनुमान, उनका जो जजमेंट है, उनके जो कन्वीनियंस है उसको आगे रखकर, उनके ओपिनियन को आगे रखकर पॉपुलेशन में से मेंबर्स को सेलेक्ट नहीं करते, उनके अंदाजे को नहीं आगे रखेंगे, वो उनके अनुमान को आगे रखकर नहीं सिलेक्ट करेंगे, बल्कि हर एक मेंबर्स को रैंडमली सिलेक्ट करेंगे, जिससे कि पॉपुलेशन में से, मतलब जिससे कि आपकी जो जनसंख्या है, जनसंख्या में से हर एक सदस्य के चुने जाने की संभावना समान होती है। तो उसे हम कहते हैं संभावना नमूना, जिसे हम प्रोबेबिलिटी सैंपल कहते हैं। सो यहाँ पर आपका जो विकल्प फर्स्ट है, विकल्प जो आपका पहला विकल्प है, ये सही हो जाएगा। देन अब हम जो बचे हुए ऑप्शन है, जो बचे हुए विकल्प है, जो इनकरेक्ट है, उन्हें भी एक बार देख लेते हैं। सेकेंड विकल्प है आपका सेंसस इक्विवेलेंट सैंपल, जिसे हम कहते हैं जनगणना समान नमूना। तो ये ये तो हो नहीं सकता क्योंकि सेंसस आपका सैंपल से इक्विवेलेंट नहीं होता। सेंसस क्या होता है, जिसमें आप आपकी जो जनसंख्या होती है, जनसंख्या में से हर एक सदस्य से आप इंफॉर्मेशन कलेक्ट करते हो, लेकिन सैंपल में आप क्या करते हो, पॉपुलेशन में से, मतलब कि जो जनसंख्या होती है उसमें से कुछ ही लोगों को सिलेक्ट कर लेते हो जो कि आपका नमूना बन जाती है। तो यहाँ पर आपका जो सेकेंड विकल्प है, जो आपका जो दूसरा विकल्प है, ये गलत हो जाएगा।
Then third option zero bias sample, जिसे हम कहते हैं शून्य पूर्वाग्रह नमूना। तो यहाँ पर बायस तो कम होगा, लेकिन ये जो आपको डेफिनेशन दी गई है इस क्वेश्चन में, इस प्रश्न में आपको जो डेफिनेशन पूछ रही है ये आपकी जीरो बायस की डेफिनेशन नहीं होगी। तो यहाँ पर आपका जो थर्ड विकल्प है, तीसरा विकल्प है, ये भी गलत हो जाएगा। अब नॉन प्रोबेबिलिटी सैंपल, जिसे हम गैर संभावना नमूना भी कहते हैं, तो ये क्या होती है, जिसमें रिसर्चर अपने अंदाजे को, अपने अनुमान को, अपने जजमेंट, अपने कन्वीनियंस को शोधकर्ता आगे रखकर आपकी जो जनसंख्या होती है उनमें से सदस्य को सिलेक्ट करते हैं। तो यहाँ पर क्या होता है, आपके जो पॉपुलेशन होती है, मतलब आपकी जो जनसंख्या होती है उसमें से कुछ कुछ मेंबर्स के सिलेक्ट होने का चांस आता ही नहीं है। यहाँ पर जो आपके जो पॉपुलेशन होती है, मतलब आपकी जो जनसंख्या होती है उसमें से कुछ मेंबर्स के, कुछ सदस्य के चुने जाने की संभावना समान नहीं होती है। सो उसे हम कहते हैं नॉन प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग, जिसे हम गैर संभावना नमूना भी कहते हैं। तो यहाँ पर आपका जो विकल्प, चौथा विकल्प है, ये भी गलत हो जाएगा। इस प्रश्न का आपका सही विकल्प हो जाएगा फर्स्ट विकल्प, पहला विकल्प जो कि है संभावना नमूना, प्रोबेबिलिटी सैंपल। अगला प्रश्न, Which one is not a graphic representation of data? कौन सा आंकड़ों की ग्राफिक प्रस्तुति नहीं करता है? इस क्वेश्चन में हमें यह बताना है कि दिए गए ऑप्शंस में से कौन सा एक ऐसा ऑप्शन है जिसमें हमारे पास जो भी डेटा होता है उस डेटा को हम ग्राफिक रिप्रेजेंटेशन नहीं कर सकते, उसको हम ग्राफिकल वे में प्रेजेंट नहीं कर सकते। मतलब इस प्रश्न में हमें यह पता लगाना है कि कौन सा ऐसा विकल्प है जिसे हम, हमारे पास जो भी आंकड़े होंगे उस ऑप्शन में जो भी हमारे पास आंकड़े होंगे उस आंकड़ों को हम ग्राफिक प्रस्तुति नहीं दिखा सकते हैं, नहीं कर सकते हैं ग्राफिकल वे में से प्रेजेंट। सो याद रखिएगा histogram, bar chart and frequency polygon. So इन तीनों को भी हम ग्राफिकल वे में प्रेजेंट कर सकते हैं। अब हिस्टोग्राम, बार चार्ट और फ्रीक्वेंसी पॉलीगॉन ये दिखते कैसे हैं, तो हम इस डायग्राम के थ्रू समझते हैं। सो ये है आपका हिस्टोग्राम। हिस्टोग्राम कुछ इस तरीके से दिखता है जिसमें जो बार्स प्रेजेंट होते हैं ग्राफ में एक दूसरे से ज्वाइंट होते हैं, मिले हुए होते हैं। जैसे कि आपको बस डायग्राम याद रखना है, आपको मैटर नहीं देखना है, बस आपको डायग्राम याद रखना है। हिस्टोग्राम में जो बार्स होते हैं एक दूसरे से मिले हुए थे। जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पर हम देख रहे हैं नंबर ऑफ एम्प्लॉयज, कितने एम्प्लॉयज एक कंपनी में काम कर रहे हैं, और सैलरी, उनकी सैलरी कितनी है, थाउजेंड्स में हमें सैलरीज गिवन है। अब जैसे कि इस डायग्राम से देखकर हमें यह पता चल रहा है ग्राफिकल वे में कि कितने लोगों की सैलरी कितनी हो सकती है। जैसे यहाँ पर अगर आप देखते हो सौ एम्प्लॉय जीरो से टेन थाउजेंड के बीच में कुछ फिफ्टी एम्प्लॉयज की इनकम होगी। उसी तरीके से तीन सौ एम्प्लॉयज ऐसे हैं जिनकी इनकम टेन से ट्वेंटी थाउजेंड के बीच में होंगे। उसी तरीके से टू एट्टी मान लीजिए टू एट्टी ऐसे एम्प्लॉयज हैं जिनकी इनकम ट्वेंटी से थर्टी थाउजेंड के बीच में होंगी। सो यहाँ पर आपको नंबर्स के फॉर्म में रिप्रेजेंटेशन हो रहा है, नंबर्स के फॉर्म में इंफॉर्मेशन मिल रही है, कितने परसेंट लोगों की, इतने लोगों की इनकम, चार सौ लोगों की इनकम इतनी हो सकती है, थर्टी से फोर्टी थाउजेंड के बीच में लाई कर सकते हैं। सो यहाँ पर हिस्टोग्राम में आप आपका जो भी डेटा होता है उसको ग्राफिकल वे में प्रेजेंट करते हैं। उसी तरीके से बार चार्ट, बार चार्ट कुछ इस तरीके से दिखता है। सो इसमें याद रखिएगा बार चार्ट में जो आपके बार्स होते हैं एक दूसरे से मिले हुए नहीं होते, लेकिन हिस्टोग्राम में जो बार्स होते हैं एक दूसरे से ज्वाइंट होते हैं, मिले हुए होते हैं। जैसे आप देख रहे हो, this is diagram of bar chart. Bar chart में जैसे वाई एक्सिस पर हमें नंबर ऑफ चिल्ड्रंस गिवन है और उनके फेवरेट कलर का हमें गिवन है। तो यहाँ पर एट चिल्ड्रन ऐसे जिनको रेड कलर पसंद है। उसके बाद मान लीजिए सेवन और सेवन पॉइंट एट चिल्ड्रन ऐसे होंगे जिनको ब्लू कलर पसंद है। फिर फोर पॉइंट फाइव ऐसे चिल्ड्रन होंगे जिनको ग्रीन कलर पसंद है। फिर उसी तरीके से हमें सिक्स चिल्ड्रन ऐसे जिनको पिंक कलर पसंद है। तो यहाँ पर भी आपको जो डेटा मिल रहा है, आप ऐसा बोल सकते हो, ऐसा भी आप कह सकते हो डेटा को एनालाइज कर करके एवरेज जो लोग हैं, ज़्यादातर जो बच्चे हैं, ज़्यादातर जो चिल्ड्रन है, उनको येलो कलर पसंद है। सो हम ऐसा कर सकते हैं, मतलब नंबर्स के फॉर्म में आपको ग्राफिकल वे में आप डेटा को रिप्रेजेंट कर सकते हो ग्राफ के थ्रू। उसी तरीके से फ्रीक्वेंसी पॉलीगॉन क्या होता है, फ्रीक्वेंसी पॉलीगॉन कुछ इस तरीके से दिखता है। सो फ्रीक्वेंसी पॉलीगॉन याद रखिए हिस्टोग्राम की तरह ही होता है। सो फ्रीक्वेंसी पॉलीगॉन क्या होता है, हिस्टोग्राम ही होता है, लेकिन उसमें जो आपका पॉइंट्स होते हैं आप उनको मिला देते हो। जैसे हिस्टोग्राम में ये जो मिडिल पॉइंट होगा इसे मैं मिला दूंगी, इस सारे मिडल्स पॉइंट को मैं मिला दूंगी, तो ये आपका बन जाएगा फ्रीक्वेंसी पॉलीगॉन। उसी तरीके से इस ग्राफ में बताया है फ्रीक्वेंसी पॉलीगॉन में आप बताते हो कि कहाँ डेटा कितना कम ज्यादा कम ज्यादा हो रहा है। जैसे कि यहाँ पर हर एक पॉइंट को हमने क्या कर दिया, मिला दिया। सो ये हो जाता है आपका फ्रीक्वेंसी पॉलीगॉन। अगर आप फ्रीक्वेंसी पॉलीगॉन का ग्राफ देखोगे तो आपको कुछ इस तरीके से नजर आएगा, फ्रीक्वेंसी पॉलीगॉन ऐसा कुछ दिखेगा। सो फ्रीक्वेंसी पॉलीगॉन क्या होता है, हिस्टोग्राम का ही जो पॉइंट होते हैं मिडिल पॉइंट को हम ज्वाइन करते जाते हैं और इस, कुछ इस तरीके से आपका ग्राफ दिखता है फ्रीक्वेंसी पॉलीगॉन का। तो हिस्टोग्राम, बार चार्ट और फ्रीक्वेंसी पॉलीगॉन को हम ग्राफिकल वे में रिप्रेजेंट कर सकते हैं, लेकिन टेबल, टेबल को हम ग्राफिकल वे में रिप्रेजेंट नहीं करेंगे क्योंकि टेबल में हर एक टाइप की इंफॉर्मेशन होती है, आपको नंबर्स के फॉर्म में इंफॉर्मेशन नहीं मिलेगी। सो बेसिकली जो टेबल होता है, टेबल में जो भी आपके पास डेटा होता है उसको हम ग्राफिक वे में रिप्रेजेंट नहीं करते। सो इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा option C, table. Next, In order to measure the scatter of the values of items in the observed data, which of the following statistical method is used? निम्नलिखित संख्या के पद्धति में वस्तुओं को मूल्यों के बिखराव के मापने के लिए किसका उपयोग किया जाता है? तो इस क्वेश्चन में बेसिकली हमें बता रहा है आपने कुछ चीज़ों को मेजर किया, उससे आपको कुछ वैल्यूज मिल रही, कुछ डेटा मिल रहा है, आपने कुछ टेस्ट परफॉर्म किया, आपने उस, उसमें से आपने कुछ ऑब्जर्व डेटा मिला आपको, आपने कुछ ऑब्जर्व किया, आपने आपको कुछ डेटा मिला। सो उस डेटा के आपको स्कैटर फाइंड आउट करना है कि वो डेटा कितना फैला हुआ है। स्कैटर का मतलब होता है कितना वो डेटा जो है फैला हुआ है, कितना वो डेटा जो है बिखरा हुआ है।
तो डेटा कितना बिखरा हुआ है उसको आपको मेजर करना है, उसको आपको मापना है। तो उसके लिए आप कौन सा स्टैटिस्टिकल मेथड यूज करोगे, कौन सा स्टैटिस्टिकल टूल को यूज करोगे आप। मतलब जैसे मान लीजिए आपने आ, एक पॉपुलेशन है, उस पॉपुलेशन में से आपने कुछ लोगों को चुन लिया जो कि आपका सैंपल बन गया। सो आप मेजर कर रहे हो, मान लीजिए आप पॉपुलेशन में से ये देख रहे हो कि कितने लोगों की इनकम यहाँ पर जो रहने वाले हैं, इस पर्टिकुलर सिटी में रहने वाले लोगों की इनकम कितनी है। सो आपको मिल गया इस पर्टिकुलर सिटी में रहने वाले लोगों की इनकम हो सकता है फिफ्टी से नाइन्टी थाउजेंड के बीच में है। सो आपको देखना है एवरेज लोगों की इनकम क्या होगी। फिफ्टी से नाइन्टी थाउजेंड तो हमें मिल गई वैल्यू, लेकिन एवरेज लोग कितने ज़्यादा लोग, कितने ज़्यादा ऐसे लोग हैं जिनकी इनकम कितनी होगी फिफ्टी से नाइन्टी के बीच में, ज़्यादातर लोगों की इनकम कितनी होगी। आपको मान लीजिए मीन किसी का फाइंड आउट करना है, किसी का मीडियन फाइंड आउट करना है। सो यहाँ पर आपके अपने डेटा ले लिया, अब उस डेटा का आपको स्कैटर फाइंड आउट करना है कि डेटा कितना फैला हुआ है। सो यहाँ पर मुझे सैंपल से कुछ इन्फॉर्मेशन मिल गई, अब उस इन्फॉर्मेशन को मैं कुछ इस तरीके से स्प्रेड आउट करूंगी। मैंने हर एक सैंपल में से हर एक पर्सन से इंफॉर्मेशन ले ली, हर एक मेरे नमूनों में से हर एक व्यक्ति से मैंने इंफॉर्मेशन ले ली और उस इंफॉर्मेशन को मुझे जो भी डेटा मिला उस डेटा को मैंने कुछ इस तरीके से प्लॉट कर दिया। अब मुझे देखना है ये डेटा कितना फैला हुआ है, कितने लोगों की इनकम कितने कितने थाउजेंड के बीच में लाई करती है, कितने लोगों की इनकम टेन, कितने लोगों की इनकम ट्वेंटी से थर्टी थर्टी के बीच में लाई करती है, कितने लोगों की इनकम फोर्टी से फिफ्टी के बीच में लाई कर रही है। सो मैं यहाँ पर देख रही हूँ कि ये मेरा डेटा किस तरीके किस तरीके से स्प्रेड आउट है, कितना फैला हुआ है, कितने लोगों की इनकम कितने थाउजेंड के बीच में लाई कर रही है। सो यहाँ पर मैं देख रही हूँ कि मेरा डेटा कितना स्प्रेड आउट है, कितना फैला हुआ है। जब भी आपको कितना फैला हुआ, स्कैटर, ऐसा कुछ क्वेश्चन में वर्ड दिखता है तो याद रखिएगा आप मेजर ऑफ डिस्पर्जन यूज करोगे। मेजर ऑफ डिस्पर्जन क्या होता है, जिसमें आप कैलकुलेट करते हो standard deviation, variance. Standard deviation बताते हैं कि आपका डेटा मीन से कितना दूर है। सो मेजर ऑफ डिस्पर्जन के अंडर आते हैं आपके टर्म्स जैसे स्टैंडर्ड डिविएशन, वेरिएंस। वेरिएंस बताता है आपका डेटा कितना फैला हुआ है और स्टैंडर्ड डिविएशन बताता है आपका डेटा मीन से कितना दूर है। सो, इसे हम कहते हैं measure of dispersion. So measure of dispersion बताता है आपका डेटा कितना डिस्पर्स है, कितना स्कैटर है, मतलब कितना बिखरा हुआ है। सो, इसलिए इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाएगा option C, measure of dispersion. Next, P value का मतलब है, P value stands for. So इस प्रश्न में पूछा जा रहा है कि पी वैल्यू का क्या मतलब होता है, पी वैल्यू का क्या फुल फॉर्म होता है। सो, याद रखिए पी वैल्यू का मतलब होता है प्रोबेबिलिटी वैल्यू, यानी प्रायिकता मान। अब प्रोबेबिलिटी वैल्यू ये होती क्या है, पी वैल्यू होती क्या है, आपको पहले तो ये पता होना चाहिए, बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम में।
इस प्रश्न से बहुत बार क्वेश्चन पूछा गया है, ऐसे क्वेश्चन पूछने के आपके एग्जाम में चांस है। ओके, पहले जैसे आपको सब्जेक्टिव टाइप क्वेश्चंस पूछे जाते थे उसमें भी आपको पी वैल्यू पर बहुत क्वेश्चन पूछे जाते थे, लेकिन याद रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। सो पी वैल्यू जिसे हम कहते हैं प्रोबेबिलिटी वैल्यू, पी वैल्यू का मतलब होता है प्रोबेबिलिटी वैल्यू मतलब आप जो भी आपके रिसर्च में एक्सपेरिमेंट्स परफॉर्म करते हो उसमें आपके जो रिजल्ट आते हैं वो बाय चांस आ जाते हैं, उसे हम कहते हैं पी वैल्यू। अब किस तरीके से, जैसे मान लीजिए हम फॉर एग्जाम्पल एग्जाम्पल लेते हैं कि हम देख रहे हैं कि वाटर ज़्यादा देने से कि प्लांट की ग्रोथ भी ज़्यादा हो रही है। तो आपने एक्सपेरिमेंट परफॉर्म कर लिया, मान लीजिए आपने एक्सपेरिमेंट परफॉर्म कर लिया और आपने ये देखा कि वाटर ज़्यादा देने से प्लांट की ग्रोथ भी ज़्यादा हो रही है, आपको ये रिजल्ट मिले। लेकिन आप ये देखना चाह रहे हो कि वाटर ज़्यादा देने से प्लांट की ग्रोथ भी ज़्यादा हो रही है फिर नहीं हो रही है, लेकिन आपके जो रिजल्ट आ रहे हैं ये बाय चांस आ रहे हैं, यानी ये बताता है कि आपका जो प्लांट की ग्रोथ हुई है ये आपके वाटर की वजह से तो नहीं हुई है, हो सकता है किसी और वेरिएबल की वजह से हो। तो उसे हम कहते हैं आपके जो रिजल्ट आ रहे हैं एक्सपेरिमेंट्स में वो बाय चांस आ रहे हैं, मतलब आपके जो इंडिपेंडेंट वेरिएबल है उसकी वजह से आपका डिपेंडेंट वेरिएबल पर इफेक्ट नहीं हुआ है, किसी और वेरिएबल के वजह से आपको कुछ रिजल्ट दिख रहा है। ओके, हो सकता है कि सनलाइट की वजह से प्लांट की ग्रोथ हुई होगी, ओके, ऐसा हो सकता है। सो इस केस में हम बोलेंगे आपके जो रिजल्ट आ रहे हैं ये बाय चांस आ रहे हैं। अब पी वैल्यू हम यूज क्यों करते हैं? पी वैल्यू का मतलब तो हमने जान लिया है। पी वैल्यू ये बताती है हमारा जो एक्सपेरिमेंट्स है उसमें जो हमारे रिजल्ट आते हैं ये बाय चांस आते हैं। अब हम देखेंगे पी वैल्यू का यूज क्यों होता है, क्यों हम यूज करते हैं। तो याद कर, याद रखिएगा पी वैल्यू हम इसलिए यूज करते हैं क्योंकि हम टेस्ट करते हैं हमारी नल हाइपोथेसिस को। ओके, नल हाइपोथेसिस को हम टेस्ट करने के लिए पी वैल्यू का यूज करते हैं। अब किस तरीके से, अब जैसे मान लीजिए आपको ये पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंट है याद रखना है, पी वैल्यू अगर लेस होती है, ओके, पी वैल्यू आपकी पी वैल्यू कम होती है, लेस होती है, तो उस केस में आप क्या करते हो, आपके जो नल हाइपोथेसिस है नल हाइपोथेसिस को आप रिजेक्ट कर लेते हो। ओके, ये आपको याद रखना है, इंपॉर्टेंट स्टेटमेंट है। पी वैल्यू आपकी जब भी कम होती है, जितनी कम आपकी पी वैल्यू होगी उतना आप आपकी क्या करोगे, नल हाइपोथेसिस को आप रिजेक्ट करते जाओगे। अब किस तरीके से हमने ये डिसाइड कर लिया कि, कि पी वैल्यू कम होगी तो हम नल हाइपोथेसिस को रिजेक्ट कर लेंगे, तो यहाँ पर रिलेशन है कुछ, तो याद रखिएगा पी वैल्यू आपकी किससे कम होनी चाहिए, पी वैल्यू आपकी अल्फा से कम होनी चाहिए। अल्फा क्या होता है, जिसे हम कहते हैं सिग्निफिकेंस लेवल। अल्फा बताता है कि आपने आपके एक्सपेरिमेंट में कितने परसेंट एरर को अलाउ करा है।
तो बेसिकली रिसर्चर्स जो होते हैं अल्फा की वैल्यू पहले से सेट कर लेते हैं जो कि वन परसेंट होती है या फिर फाइव परसेंट। अगर आपने मान लीजिए आपके रिसर्च में फाइव परसेंट आपने एरर अलाउ करा है, आप देखोगे कि हमने, आप ऐसा बताओगे कि फाइव परसेंट हो सकता है कि एरर आ सकते हैं हमारे रिसर्च में। सो उस केस में आप क्या बोलोगे कि आपके जो रिजल्ट है वो 95 परसेंट सही आना चाहिए। ओके, क्योंकि आपने क्या करा, पहले से ही अल्फा वैल्यू आप डिसाइड कर लेते हो। अगर आपका जो एरर आप चाह रहे हो, आपके एक्सपेरिमेंट में कितने परसेंट एरर आए, उससे आपका एरर कम आ जा रहा है, यानी आपकी जो पी वैल्यू, आपके जो रिजल्ट आ रहा है उससे कम आ जा रहा है, तो उस केस में आप क्या करते हो, आपकी नल हाइपोथेसिस को आप रिजेक्ट कर लोगे। ओके, अब नेक्स्ट केस, अगर पी वैल्यू आपकी, पी वैल्यू क्या हो रही है आपकी, अल्फा से ज्यादा आ रही है। ओके, यानी आपने जितना एरर आपके एक्सपेरिमेंट्स में अलाउ करा था उससे ज्यादा आपको एरर देखने मिल रहा है, उससे ज्यादा आपको एरर देखने मिल रहा है, यानी आपके जो इंडिपेंडेंट वेरिएबल की वजह से आपके रिजल्ट नहीं आ रहे, बल्कि कोई और वेरिएबल की वजह से आ रहे हैं, तो ये एरर ही हो गया, आपको पता नहीं चल रहा कि किसकी वजह से आ रहे हैं। ओके, तो इस केस में आप क्या करते हो, आपकी जो नल हाइपोथेसिस है उसको आप एक्सेप्ट कर लेते हो। सो ये कुछ स्टेटमेंट है, आपको याद रखना है। पहला मैंने आपको बताया कि पी वैल्यू जिसका फुल फॉर्म होता है probability value. Then next probability value का मतलब क्या होता है? प्रोबेबिलिटी वैल्यू मतलब आपके जो आपने एक्सपेरिमेंट्स परफॉर्म किए उसमें जो आपके रिजल्ट आ रहे हैं ये बाय चांस आ रहे हैं। ओके, बाय चांस आ रहे हैं, यानी आपके इंडिपेंडेंट वेरिएबल की वजह से रिजल्ट नहीं आ रहे, हो सकता है किसी और वेरिएबल की वजह से आपके रिजल्ट आ रहे हो, तो ये होता है आपका प्रोबेबिलिटी वैल्यू। अब पी वैल्यू यानी प्रोबेबिलिटी वैल्यू को किस लिए यूज करा जाता है, क्योंकि याद रखिए पी वैल्यू को हम इसलिए यूज करते हैं ताकि हम हमारी नल हाइपोथेसिस को टेस्ट करें और ये बताएं कि हम उसे एक्सेप्ट करने वाले या फिर हम रिजेक्ट करने वाले। सो याद रखिएगा जितनी कम आपकी पी वैल्यू होगी उतना आप आपकी नल हाइपोथेसिस को रिजेक्ट कर लोगे। और आपकी नल सॉरी पी वैल्यू आपकी अल्फा से कम है। अल्फा क्या होता है, सिग्निफिकेंस लेवल, यानी यहाँ पर रिसर्चर बता देते हैं कि हम हमारे एक्सपेरिमेंट्स में इतने परसेंट को इतने परसेंट एरर अलाउ करेंगे कि इतने परसेंट एरर आ सकते हैं एक्सपेरिमेंट में। सो ये होता है आपका अल्फा, जिसे हम कहते हैं सिग्निफिकेंस लेवल। अगर आपकी पी वैल्यू अल्फा से कम होगी तो उस केस में आप आपकी नल हाइपोथेसिस को रिजेक्ट कर लोगे। और अगर आपकी पी वैल्यू अल्फा से ज्यादा होगी, यानी आपके जो एरर्स है आपने जितने अलाउ करे थे उससे ज्यादा आपको एरर मिल रहा है, तो उस केस में आप क्या करोगे, आपकी नल हाइपोथेसिस को एक्सेप्ट कर लोगे। तो ये होता है आपका पी वैल्यू, जिसे हम कहते हैं प्रोबेबिलिटी वैल्यू। सो इस प्रश्न का आपका सही उत्तर हो जाएगा विकल्प ए। अगला प्रश्न, एक शोध अध्ययन में चुने गए चर में से एक छात्र के माता-पिता का व्यवसाय जैसे व्यापार, खेती, सेवा यदि ये था, ये किस स्तर का माप है? In a research study, one of the variables selected was students' parents' occupation such as business, farming, service, etc.
What level of measurement is this? So इस प्रश्न में पूछा जा रहा है, एक स्टूडेंट है, एक छात्र है, उनके माता-पिता का कुछ ऑक्यूपेशन है और जैसे उनको ऑक्यूपेशन बिजनेस, फार्मिंग, सर्विस, ये ऑक्यूपेशन था। अब ये जो सारे ऑक्यूपेशन हैं, इस ऑक्यूपेशन को मेजर करने के लिए आप किस स्केल ऑफ किस स्केल ऑफ मेजरमेंट का यूज करोगे। जैसे कि आप देख रहे हो यहाँ पर आ, हमारे आ, जो स्केल ऑफ मेजरमेंट्स होते हैं इनमें फोर टाइप्स होते हैं, जिनको हम कहते हैं nominal, ordinal, interval and ratio, यानी नाम मात्र, क्रमवाचक, अंतराल एंड अनुपात। सो ये स्केल ऑफ मेजरमेंट बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं एग्जाम में। इस टॉपिक से कंपलसरी आपको वन और टू क्वेश्चन देखने ही मिलेगा। सो आपको बहुत अच्छी तरीके से याद रखना है। ये स्केल ऑफ मेजरमेंट को कुछ आपको इस शॉर्ट फॉर्म से याद रखना है। नॉयर, एन फॉर होता है nominal, O for ordinal, I for interval and R for ratio. अब हम इसे शॉर्ट में देख लेंगे कि ये चारों स्केल ऑफ मेजरमेंट होती क्या है, क्योंकि मैंने आपको नोट्स में बहुत अच्छी तरीके से समझाया इसको, और जो मेरे वीडियो लेक्चर्स है उसमें मैंने बहुत डीप में आपको समझाया है। तो मैं बताऊंगी आपको, जो भी आ, मेरे बैच के स्टूडेंट्स हैं मैं उनसे कहूंगी कि आप उन वीडियो लेक्चर को और उस नोट्स के पार्ट को अच्छे तरीके से एक बार रीड कर लीजिए, तो आप कभी नहीं भूलोगे कि ये फोर स्केल ऑफ मेजरमेंट्स होते क्या है। अब जैसे हम देखते हैं नॉमिनल। नॉमिनल क्या होता है, जिसमें हमारे पास जो भी डेटा होता है हम उसे कैरेक्टरिस्टिक्स के बेसिस पर डिवाइड कर देते हैं। ऑर्डिनल, ऑर्डिनल में क्या होता है, सेम नॉमिनल की ही कैरेक्टरिस्टिक्स होती है और ऑर्डिनल में आपके पास जो भी डेटा होता है आप उसको एक रैंक देते हो, आप ऑर्डर देते हो। इंटरवल में आप ऑर्डिनल के सारे कैरेक्टरिस्टिक्स मेजर फॉलो करते हो, लेकिन इंटरवल में आपका जो नंबर्स होते हैं आप उनको एक इक्वल अरेंजमेंट में और इक्वल इंटरवल्स में अरेंज करते हो, और इंटरवल में आपका जो जीरो होता है ये आर्बिट्री होता है आपका। उसी तरीके से रेशो, रेशो में इंटरवल के सारे कैरेक्टरिस्टिक्स प्रेजेंट होते हैं, लेकिन रेशो में आपके जीरो का कुछ ना कुछ मीनिंग होता है। सो ये होते हैं आपके four level of measurement, four scale of measurement, बहुत इंपॉर्टेंट है। अब हमें इस क्वेश्चन में, इस प्रश्न में पूछा जा रहा है कि एक छात्र है, उनके माता में माता पिता का कुछ ऑक्यूपेशन है, कुछ इस तरीके से है कि वो बिजनेस करते हैं, फार्मिंग या फिर सर्विस कर रहे थे, यानी व्यापार कर रहे थे, खेती कर रहे थे। सो ये जो उनके बिजनेस ऑक्यूपेशन है, इनको मेजर करने के लिए आप कौन से स्केल ऑफ मेजरमेंट का यूज करोगे। सो यहाँ पर जैसे कि यहाँ पर हम देख रहे हैं, बस उनको ऑक्यूपेशन है, उनकी कैरेक्टरिस्टिक्स के बेसिस पर डिवाइड करा गया है उनके ऑक्यूपेशन को। ओके, एक छात्र होंगे, उनके माता पिता फार्मिंग होंगे, तो आप क्या करोगे, उन छात्रों का ग्रुप बना लोगे। एक छात्र है जिनके माता पिता का बिजनेस है, व्यापार है, आप उनको एक ग्रुप में बना लोगे। तो आप इस तरीके से ग्रुपिंग करते हो, यानी सेम कैरेक्टरिस्टिक्स के लोगों को आप कैटेगराइज कर रहे हो। तो आप ऐसा किस स्केल ऑफ मेजरमेंट में करते हो और किस स्तर के माप में करते हो, नॉमिनल में, जिसे हम कहते हैं नाम मात्र। क्योंकि याद रखिए नॉमिनल और ऑर्डिनल ही हो सकता है इस प्रश्न का उत्तर। ऑर्डिनल में आप ऑर्डर देते हो, एक इक्वल ऑर्डर देते हो सबको। हम किसी को ऑर्डर में नहीं दे रहे, हम किसी को रैंक नहीं दे रहे। आप यहाँ पर रैंक दे, नहीं दे सकते हो कि आपका जो जिन छात्र के माता पिता बिजनेस करते, व्यापार करते, वो ज्यादा अच्छे होंगे, आप ऐसा नहीं बता सकते हो। सो ऑब्वियसली हम यहाँ पर ऑर्डिनल क्रमवाचक ये स्केल, ये माप का उपयोग नहीं करेंगे। और रह गई बात आपके इंटरवल और रेशो की, यानी अंतराल और अनुपात की। सो याद रखिए इंटरवल और रेशो हम जब हमारे पास ऐसा डेटा हो जिसमें नंबर्स हो तो उस केस में हम इंटरवल और रेशो का ज्यादातर यूज करते हैं। सो यहाँ पर आपका विकल्प सी और डी ये दो भी दोनों आपके गलत उत्तर हो जाएंगे और इस प्रश्न का आपका सही उत्तर हो जाएगा विकल्प ए नॉमिनल यानी नाम मात्र। अगला प्रश्न, ANOVA was given by, ANOVA द्वारा दिया गया था। तो इस क्वेश्चन में हमें पता करना है कि एनोवा एनोवा ये किस साइंटिस्ट के द्वारा ये नाम दिया गया था, ये टर्म दिया गया था। तो याद रखिएगा एनोवा ये आर ए फिशर यानी रोनाल्ड फिशर इस साइंटिस्ट ने दिया था इन द ईयर 1918। 1918 में रोनाल्ड फिशर यानी आर ए फिशर इस साइंटिस्ट ने एनोवा इस टर्म को लॉन्च किया था। अब एनोवा क्या होता है याद रखिएगा, एनोवा का फुल फॉर्म होता है एनालिसिस ऑफ वेरिएंस। अब एनोवा किस लिए हम यूज करते हैं, तो याद रखिएगा एनोवा एक स्टैटिस्टिकल टूल होता है, एक स्टैटिस्टिकल टेस्ट होता है जिसे हम ये टेस्ट करने के लिए देखते हैं कि दो से ज्यादा सैंपल के मीन को कंपेयर करने के लिए। ओके, जब दो से ज्यादा आपके पास सैंपल्स होंगे उनके मीन को अगर आपको कंपेयर करना है तो आप एनोवा टेस्ट यानी एनालिसिस ऑफ वेरिएंस इसका यूज करोगे। और याद रखिएगा एग्जाम में भी बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है एनोवा पर। सो एनालिसिस ऑफ वेरिएंस इस टेस्ट का हम यूज सिर्फ और सिर्फ इसीलिए करते हैं क्योंकि हमको ये देखना होता है कि ये कंपेयर करना होता है कि दो से ज्यादा जो सैंपल्स है उनके मीन को कंपेयर करने के लिए। आपके पास अगर दो से ज्यादा सैंपल्स ले लिया आपने, उस पर आपने स्टडी परफॉर्म किया और उससे आप जो आपको मीन मिल रहे हैं आपको उसको कंपेयर करना है, तो कंपेयर करने के लिए आप एनोवा टेस्ट का यूज करोगे। अगर जब आपके पास सिर्फ दो ही सैंपल होते हैं तो उस केस में आप या तो टी टेस्ट का यूज करोगे या तो जी टेस्ट का यूज करते हो। अब आपके पास दो से ज्यादा सैंपल के मीन है, यानी तीन हो सकते हैं, चार हो सकते हैं, पांच हो सकते हैं, दो से ज्यादा हो सकते हैं, तो उस केस में आप एनोवा का यूज करोगे। सो एनोवा को हम कहते हैं extension of T and Z test, यानी टी और जी टेस्ट में भी हम सेम इसी तरीके से करते हैं। टी और जी टेस्ट में हम दो सैंपल के मीन को कंपेयर करते हैं और, और उसी का एक्सटेंशन हम एनोवा को कहते हैं, यानी सेम करते हैं लेकिन यहाँ पर उसका एक्सटेंशन है इसमें, जिसमें हम टी और जी टेस्ट में जो नहीं कर पाते, यानी दो से ज्यादा मीन को कंपेयर नहीं कर पाते, यही हम एनोवा में करते हैं कि दो से ज्यादा सैंपल के मीन को कंपेयर करने के लिए हम एनोवा इस टेस्ट का यूज करते हैं। और याद रखिएगा एग्जाम में भी कई बार क्वेश्चन पूछा गया है एनोवा ये किस टेस्ट का एक्सटेंशन होता है। सो एनोवा ये टी एंड जी टेस्ट, ये दोनों भी टेस्ट का एक्सटेंशन होता है। और ANOVA was given by R A Fisher यानी Ronald Fisher in the year 1918। So इस प्रश्न का आपका सही उत्तर हो जाएगा option D R A Fisher. And आज के लिए बस इतना ही and thank you for watching this video.